Welcome to Gyan Ka Adda YouTube channel. Gyan Ka Adda YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत। आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे Abroad study, यानी कि बाहर विदेश पढ़ने वाले स्टूडेंट के लिए आज के इस टॉपिक में हम डिस्कशन करेंगे क्यों यूरोप बना है भारतीय स्टूडेंट की पहली पसंद, क्यों जाना चाहते हैं भारतीय स्टूडेंट यूरोप, यूरोप में ऐसा क्या खास है कि भारतीय स्टूडेंट की जो पढ़ाई का जो पसंदीदा जो स्थान है वो यूरोप बनता जा रहा है। पिछले कुछ वर्षों में पढ़ाई के लिए विदेश जाने वाले भारतीय विद्यार्थियों की संख्या बढ़ रही है। विदेश मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार 2022 में 13 लाख से ज़्यादा भारतीय छात्र 79 देशों में पढ़ रहे थे, जो कि 2021 की तुलना में 68% ज़्यादा है। हालांकि अब विद्यार्थियों का रुझान अमेरिका, ब्रिटेन और कनाडा से हटकर airland और Netherland जैसे देशों की ओर हुआ है। इसकी वजह वीज़ा प्रतिबंधों में सख्ती। यहाँ जाते हैं तो क्यों विदेश जाना चाहते हैं विद्यार्थी? आखिरकार क्यों विद्यार्थियों के मन में और विद्यार्थियों की एक पसंद बना हुआ है विदेश में पढ़ाई करना? क्या वो कारण है जिसकी वजह से विद्यार्थी फॉरेन स्टडी यानी कि Abroad study के लिए जाते हैं, विदेश पढ़ाई करने के लिए जाते हैं? शिक्षा की गुणवत्ता और नए पाठ्यक्रम, अनुसंधान के अवसर और नौकरी की बेहतर संभावनाएं विदेश पढ़ने की बड़ी वजह हैं, क्योंकि विदेश में माना जाता है कि शिक्षा की गुणवत्ता अच्छी मिलेगी, नए पाठ्यक्रम मिलेंगे, अनुसंधान के अवसर मिलेंगे और नौकरी की बेहतर संभावनाएं होंगी। विदेश पढ़ने की सबसे बड़ी वजह यही मानी जाती है। कुछ देश विशिष्ट पाठ्यक्रम के लिए जाने जाते हैं, जैसे Portugal में hotel management, स्विट्ज़रलैंड में हॉस्पिटैलिटी, जापान में AI, दक्षिण कोरिया में फैशन और फ्रांस में लग्जरी ब्रांड व फैशन के पाठ्यक्रमों की विशेष पहचान है। इसलिए विद्यार्थी ये पाठ्यक्रम करने के लिए वहाँ पर जाते हैं। आवास सबसे बड़ी चुनौती रहता है विदेश जाने वाले स्टूडेंट के लिए। रहने की चुनौती सबसे बड़ी है। लोकप्रिय देशों में अंतर्राष्ट्रीय आवेदकों की स्वीकृति दर काफ़ी कम होती है, कभी तो यह 1.0% से भी कम होती है। ऐसे में विद्यार्थियों के लिए छोटे और अपेक्षाकृत कम खर्चीले देश विकल्प बन रहे हैं। ऐसे देशों में एक से डेढ़ साल में रहने की व्यवस्था हो जाती है और स्टूडेंट को रहने में कोई भी समस्या वहां पर नहीं आती है।
यूरोपीय देशों की ओर भारतीय विद्यार्थियों का रुझान क्यों रहता है? लोकप्रिय देशों में बड़ी चुनौतियों के चलते यूरोपीय देशों की ओर युवाओं का रुझान बढ़ता जा रहा है। आयरलैंड, Netherland, Portugal और Finland जैसे अध्ययन केंद्र भारतीय प्रतिभाओं को लुभा रहे हैं। एशिया में सिंगापुर और दक्षिण कोरिया भी शिक्षा और प्रवासन के लिए विकल्प बन रहे हैं और विद्यार्थी यहाँ से शिक्षा ग्रहण करने के लिए, यहाँ से डिग्री लेने के लिए इन देशों की ओर रुख कर रहे हैं। ब्रेग्जिट ब्रिटेन का यूरोपीय संघ से अलग होना, उसके बाद में ब्रिटेन में चल रही आर्थिक चुनौतियों और प्रवासियों के प्रति गलत रवैया, कनाडा में भारत के साथ तनावपूर्वक राजनीतिक संबंध, अमेरिका में महंगाई और सीमित रोजगार के अवसर जैसे कारणों से यहाँ युवाओं का रुझान कम होता जा रहा है, जिसकी वजह से विद्यार्थी अन्य देशों का विकल्प देखते हैं, क्योंकि कोई भी विद्यार्थी उस देश से स्टडी करना चाहेगा जहाँ का माहौल अच्छा हो, शांतिप्रिय हो तथा उनको रहने खाने में किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं हो। आप कमेंट करके बताइएगा आप किस देश में स्टडी करना चाहते हैं, कौन सी यूनिवर्सिटी में आप पढ़ाई करना चाहते हैं। यदि आपको Abroad स्टूडेंट study study के दौरान आपको कोई समस्या हो, बाहर पढ़ाई के दौरान, फॉरेन स्टडी के दौरान अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो, GyanKaAdda यूट्यूब चैनल आपके सदा साथ है। बाहर पढ़ रहे जितने भी जो भारतीय विद्यार्थी हैं, अगर वो किसी भी प्रकार की समस्या का सामना कर रहे हैं तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अर्थात दिए हुए नंबर पर भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हम आपकी मदद के लिए तत्पर हैं। GyanKaAdda यूट्यूब चैनल राजस्थान का सबसे बेहतरीन स्टडी मटेरियल प्रदान करने वाला प्लेटफॉर्म है। हमारा प्रयास है कि हर एक बच्चे को निःशुल्क शिक्षा मिले, हर गांव ढाणी घर में फ्री ऑनलाइन क्लासें हों। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे दिए हुए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं या फिर आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जहां पर आपकी मदद के लिए, आपके सहयोग के लिए हम तत्पर रहते हैं। जय हिंद, जय भारत।